हथेली की लकीरों में इशारा और है कोई, मगर मेरे ताक्कुब में सितारा और है कोई। तमाज़त है वही बाकी अगरचे अब्र भी बरसे, हमारी राख में शायद शरारा और है कोई। नमस्कार, मैं हूँ राजीव और आप देख रहे हैं घूमता हुआ आईना। एक लंबे इंतजार के बाद प्रियंका गांधी आफिशियली राजनीति में आ ही गईं। सब जानते हैं कि कांग्रेस की राजनीति में प्रियंका गांधी बैक स्टेज पर हमेशा से सक्रिय रही हैं। जब से सोनिया गांधी ने राजनीति में कदम रखा, प्रियंका गांधी उनके साथ रहीं। राहुल गांधी तो सक्रिय राजनीति में आए, लेकिन प्रियंका ने हमेशा पीछे से ही जिम्मेदारी संभाली। हालांकि कांग्रेसी कार्यकर्ता उन्हें चुनावी मैदान में उतारने की मांग अरसे से करते रहे हैं और अब कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने प्रियंका गांधी को पूर्वी उत्तर प्रदेश का प्रभारी बनाकर न केवल कार्यकर्ताओं की मांग को पूरा किया है, बल्कि 2019 की चुनावी कथा में बड़ा ट्विस्ट ला दिया है। जैसे सीरियल में किसी एक नए किरदार के आने से दर्शकों की दिलचस्पी बढ़ जाती है और वे ये देखने को उत्सुक रहते हैं कि ये नया किरदार कहानी को कैसे आगे बढ़ाएगा, किस ओर लेकर जाएगा, बस कुछ वैसी ही दिलचस्पी अब आम चुनावों को लेकर पैदा हो गई है। यूं तो प्रियंका गांधी किसी परिचय की मोहताज नहीं हैं, फिर भी आइए एक नज़र डालते हैं उनके जीवन पर। प्रियंका गांधी का जन्म 12 जनवरी 1972 को हुआ। उन्होंने दिल्ली के मॉडर्न स्कूल से पढ़ाई की। इसके बाद दिल्ली यूनिवर्सिटी के जीसस एंड मैरी कॉलेज से साइकोलॉजी की डिग्री हासिल की। उन्नीस में उन्होंने रॉबर्ट वाड्रा से प्रेम विवाह किया। प्रियंका और रॉबर्ट की शादी काफ़ी लो प्रोफाइल रखी गई। शादी में महज 150 मेहमानों को निमंत्रण दिया गया। उनके दो बच्चे हैं, एक बेटा और एक बेटी। प्रियंका को बच्चों से खासा लगाव है। उन्होंने ही राजीव गांधी फाउंडेशन के बेसमेंट में बच्चों के लिए लाइब्रेरी शुरू कराई, जिसका इस्तेमाल रोजाना कई बच्चे करते हैं। फोटोग्राफी, कुकिंग और पढ़ना प्रियंका के खास शौक हैं। प्रियंका का हेयर स्टाइल, कपड़ों के चयन और बात करने के सलीके में उनकी दादी indira gandhi की छाप साफ नजर आती है और जनता प्रियंका में indira gandhi की छवि देखती है। कहा जाता है कि प्रियंका थोड़े गुस्सैल स्वभाव की हैं, लेकिन ये गुस्सा तभी निकलता है जब वे कोई गलत बात होते देखती हैं। वैसे बातचीत और व्यवहार में प्रियंका काफ़ी मृदुभाषी हैं और लोगों से सहज ही जुड़ जाती हैं। उनका ये अंदाज भी उनकी दादी की तरह ही है। तो प्रियंका गांधी के निजी जीवन की ऐसी गिनी चुनी बातें ही लोग जानते हैं। हालांकि लाइमलाइट में न रहते हुए भी उनके बारे में जानने और सुनने की दिलचस्पी लोगों में बनी ही रहती है। आइए कुछ रोचक बातों पर गौर फरमाएं। प्रियंका गांधी ने अपना पहला सार्वजनिक भाषण 16 साल की उम्र में दिया था। वे बचपन से अपने माता-पिता के साथ रायबरेली और अमेठी जाती रही हैं। वहां पर लोगों ने राहुल गांधी की तरह उनको भी भैया बोलना शुरू कर दिया। जब वो बड़ी हुई तो वो वहां की भैया जी बन गईं।
रायबरेली में प्रियंका गांधी कभी भी अचानक ही बीच सड़क पर रुककर किसी भी कार्यकर्ता को नाम से पुकार लेती हैं। कई बार इलाके का दौरा करते हुए प्रियंका गांधी कभी किसी बूढ़ी महिला का हाथ थाम कर बैठ जाती हैं, कभी किसी के साथ पराठा अचार का नाश्ता करती हैं और कभी रिक्शे पर अपने बच्चों को घुमाती हैं। इन सबसे एसपीजी को उनकी सुरक्षा की चिंता बढ़ जाती है, लेकिन जनता के लिए ये बहुत बड़ी बात होती है कि प्रियंका गांधी उनसे इतनी जल्दी जुड़ जाती हैं। रायबरेली और अमेठी में ज़्यादातर लोगों को हर तरह की सरकारी योजना का लाभ मिलता है, क्योंकि प्रियंका ये ध्यान रखती हैं कि सभी को सरकारी योजनाओं के बारे में पता हो और जिनके लिए योजना बनी है उन्हें लाभ जरूर मिले। ऐसे आपको पता ही है कि प्रियंका गांधी बहुत अच्छी ओरेटर हैं और वो लोगों के हिसाब से भाषण देती हैं। बिना स्क्रिप्ट देखे आसान हिंदुस्तानी में उनके भाषण से लोग प्रभावित हो जाते हैं। खासकर उनका चुटीला अंदाज सबको बहुत पसंद आता है। कांग्रेस के चुनाव प्रचार में खासकर यूपी में प्रियंका गांधी को सुनने का इंतजार लोग हमेशा करते हैं। उनके भाषण में लोगों को कहीं से बनावट नजर नहीं आती, बल्कि सब कुछ सहज, सरल, स्वाभाविक लगता है और वे एक आध लाइन ऐसी बोल देती हैं जो हमेशा लोगों को याद रहती है। जैसे मोदी जी ने जब कहा कि यूपी ने उन्हें गोद लिया है तो इसका करारा जवाब उन्होंने दिया था।
मुझे वाराणसी के लोगों ने गोद लिया और वाराणसी के लिए मैं एक बेटा हूँ, उत्तर प्रदेश का बेटा हूँ, इसीलिए मैं उत्तर प्रदेश का विकास करूंगा। तो मेरे मन में ये बात आई, क्या उत्तर प्रदेश को बाहर से किसी को गोद लेने की जरूरत है? क्या यहाँ कोई नौजवान नहीं है जो आपके देश को, प्रदेश को आगे बढ़ा सकते हैं, जो विकास ला सकते हैं? आपके दो नौजवान राहुल जी और अखिलेश जी आज साथ आपके सामने आए हैं। वो इसी मिट्टी के पले हुए हैं, उन्होंने आपका प्रतिनिधित्व किया है, उनके दिल में उत्तर प्रदेश है, उनकी जान में उत्तर प्रदेश है।
रायबरेली के लोग 1999 का वो चुनाव भी याद करते हैं जब रायबरेली में राजीव गांधी के चचेरे भाई अरुण नेहरू भाजपा की टिकट पर मैदान में थे और कांग्रेस ने कैप्टन सतीश शर्मा को उतारा था। अरुण नेहरू पहले ही रायबरेली से जीत चुके थे। उस वक्त कांग्रेस कमजोर भी थी, लेकिन 27 बरस की प्रियंका गांधी प्रचार के लिए आई और उन्होंने चुनावी रैली के बीचों बीच सवाल पूछा, मेरे पिताजी से दगाबाजी करने वालों को आपने यहाँ पर घुसने कैसे दिया? क्या आप उन्हें वोट देंगे जिन्होंने मेरे पिता की पीठ में छुरा घोंपा? इस एक सवाल का मारक असर हुआ। अरुण नेहरू के लिए प्रचार करने पहुंचे अटल बिहारी वाजपेयी ने इस सवाल को दादागिरी से जोड़ा, लेकिन जनता अपना मन बना चुकी थी। नतीजे आए तो अरुण नेहरू चौथे नंबर पर चले गए और कांग्रेस के कैप्टन सतीश शर्मा जीत गए। तो अब जब प्रियंका गांधी राजनीति में आ चुकी हैं तो उनके गैर राजनीतिक जीवन के किस्से यानी पहले के ये किस्से कई बार याद किए जाएंगे।
लेकिन कुछ और बातें भी हैं जिन पर फिलहाल चर्चा चल रही है, और वो है परिवारवाद। जी हाँ, कांग्रेस पार्टी के ऊपर विपक्षी दल परिवारवाद का आरोप लगाते आए हैं। प्रियंका को लेकर भी कहा जा रहा है कि गांधी परिवार के ग्यारहवें सदस्य की राजनीति में एंट्री हो गई है। यह भी कहा जा रहा है कि कांग्रेस पर केवल एक ही परिवार का राज चलता है, लेकिन क्या वाकई ऐसा है? क्या देश के बाकी दल, जितने भी दल हैं, परिवारवाद से अछूते हैं? आइए इसकी भी पड़ताल कर लें। भारतीय राजनीति में वंशवाद, परिवारवाद का इल्जाम अक्सर नेहरू गांधी परिवार पर लगाया जाता है। शायद इसीलिए कि इस परिवार से तीन लोग देश के प्रधानमंत्री बने। कांग्रेस में मोतीलाल नेहरू से लेकर राहुल गांधी तक अध्यक्ष रहे। लेकिन यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि एक सदी से पुरानी कांग्रेस पार्टी में केवल नेहरू गांधी परिवार के लोग ही अध्यक्ष नहीं रहे, और भी बहुत से लोगों को ये जिम्मेदारी दी गई। कांग्रेस के मुकाबले देश के अन्य दल काफी नए हैं, लेकिन वे भी परिवारवाद से अछूते नहीं हैं। ये साफ देखा जा सकता है कि वाम दलों के अलावा बसपा, जदयू और आम आदमी पार्टी में फिलहाल एक ही परिवार के लोग नहीं दिखते हैं, बाकी तो सारे ही दलों में ऐसा ही है। कांग्रेस पर परिवारवाद का इल्जाम लगाने वाली भाजपा भी अलग कहाँ है। जयंत सिन्हा, निर्मला सीतारमण, पीयूष गोयल, रविशंकर प्रसाद, वसुंधरा राजे, अनुराग ठाकुर, अभिषेक सिंह, संदीप सिंह, ऐसे बहुत से मंत्री, सांसद, विधायक परिवारवाद के उदाहरण हैं। एनडीए के सहयोगियों में भी देखें तो शिवसेना यानी ठाकरे परिवार, अकाली दल यानी बादल परिवार और लोजपा यानी पासवान परिवार ही है। दूसरे मोर्चे को देखें तो राजद में यादव परिवार, नेशनल कॉन्फ्रेंस में अब्दुल्ला परिवार, पीडीपी में मुफ्ती परिवार, एनसीपी में पवार परिवार, सपा में यादव परिवार, ये सब परिवारवाद के उदाहरण नहीं हैं तो और क्या हैं। इस सच को मानने में कोई हर्ज नहीं है कि भारत के किसी भी दल में आंतरिक लोकतंत्र नहीं है। तो इस हिसाब से परिवारवाद के तर्क को खारिज किया जा सकता है, क्योंकि बात जब निकलेगी तो दूर तलक जाएगी और ये हर पार्टी के लिए लागू होगा। इसीलिए शायद प्रियंका के विरोधी दूसरे मोर्चे को भी खोल कर रखना चाहते हैं, और दूसरा मोर्चा कुछ और नहीं है बल्कि प्रियंका के पति यानी रॉबर्ट वाड्रा से जुड़े विवादों पर उन्हें घेरने की कोशिश है। रॉबर्ट वाड्रा कोई अनजाना नाम अब नहीं है, लेकिन फिर भी आइए देखें कि कौन है रॉबर्ट वाड्रा। यूं तो हिंदुस्तानी पारिवारिक व्यवस्था में दामाद की खास खातिरदारी की जाती है, लेकिन भाजपा अक्सर गांधी परिवार और कांग्रेस को दामाद जी का नाम लेकर घेरने की कोशिश करती है। सोनिया गांधी और दिवंगत राजीव गांधी के दामाद रॉबर्ट वाड्रा यूं तो प्रियंका गांधी से शादी के बाद से चर्चा में हैं, लेकिन बीते कुछ वर्षों में उन पर कुछ आरोप लगे और विरोधियों का मकसद इन आरोपों का राजनीतिक लाभ लेने की कोशिश रहा है। रॉबर्ट वाड्रा 18 अप्रैल उन्नीस सौ उनहत्तर को उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में जन्मे। वे एक गैर राजनीतिक परिवार से आते हैं। मूल रूप से वाड्रा परिवार पाकिस्तान के सियालकोट से है। रॉबर्ट वाड्रा के पिता राजेंद्र वाड्रा पीतल व्यवसायी थे और मां मूलतः स्कॉटलैंड की रहने वाली थीं। भारत विभाजन के समय राजेंद्र वाड्रा के पिता यानी रॉबर्ट वाड्रा के दादा भारत आकर बस गए थे। रॉबर्ट वाड्रा की आर्टेक्स एक्सपोर्ट्स नाम की कंपनी है जो हैंडीक्राफ्ट आइटम्स और कस्टम आभूषणों का कारोबार करती है। इसके अलावा भी रॉबर्ट वाड्रा की कई कंपनियों में भागीदारी है।
और आइए अब एक नजर डालें रॉबर्ट वाड्रा से जुड़े विवादों पर। अक्टूबर 2012 में आम आदमी पार्टी के अरविंद केजरीवाल ने आरोप लगाए कि रॉबर्ट वाड्रा ने दिल्ली और आसपास में कई जमीन जायदाद खरीदी और उसके लिए रियल एस्टेट कंपनी डीएलएफ ने रॉबर्ट वाड्रा को ब्याज मुक्त कर्ज दिया। तब वाड्रा और डीएलएफ दोनों ने आरोपों से इनकार किया था, लेकिन मामले की जांच चल रही है और उन पर और उनकी कंपनी पर कई मामले दर्ज किए गए हैं। साल 2012 में ही जब रॉबर्ट वाड्रा पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे तो उन्होंने अपने फेसबुक पेज पर लिखा, mango people in banana republic. इसका मतलब निकाला गया कि वाड्रा ने भारत को बनाना रिपब्लिक और लोगों को मैंगो पीपल कहा है। उनकी टिप्पणी पर विवाद होने के बाद वाड्रा ने अपना फेसबुक अकाउंट बंद कर दिया था। 2014 में समाचार एजेंसी एएनआई के एक पत्रकार से वाड्रा की झड़प भी हो गई थी। तो रॉबर्ट वाड्रा पर अभी कोई आरोप सिद्ध नहीं हुआ है, लेकिन भाजपा ये प्रचारित कर रही है कि प्रियंका गांधी को वाड्रा के लिए ढाल बनाकर कांग्रेस ले आई है। भाजपा ने इसके अलावा भी प्रियंका गांधी के लिए कुछ और खराब टिप्पणियां की हैं, जिससे ये जाहिर हो रहा है कि राजनीति में प्रियंका की एंट्री और वो भी सीधे मोदी योगी के क्षेत्र यानी पूर्वी यूपी से होने से भाजपा के हाथ पैर फूल गए हैं और वो अब इस ट्रंप कार्ड का तोड़ निकालने में लगी हुई है जिसे अभी तक निकाल नहीं पा रही है। तो आइए अब ये समझने की कोशिश करें कि प्रियंका गांधी के राजनीति में उतरने से कौन कैसे प्रभावित होगा। मैया रहती है बीमार, भैया पर बढ़ गया है भार, प्रियंका फूलपुर से बनो उम्मीदवार, पार्टी का करो प्रचार, कांग्रेस की सरकार बनाओ तीसरी बार। जी हाँ, इसके अलावा प्रियंका लाओ कांग्रेस बचाओ ऐसे नारों और पोस्टरों के साथ इलाहाबाद के कांग्रेस कार्यकर्ता हसीब अहमद और बहुत से अन्य कांग्रेस कार्यकर्ता प्रियंका गांधी को राजनीति में लाने की अपील करते रहे हैं। हर चुनाव के पहले ये मांग भी उठती ही रही है कि प्रियंका गांधी को चुनावी मैदान में उतारना चाहिए। कई बार ये अटकलें भी लगाई गईं कि प्रियंका गांधी अपनी मां की सीट रायबरेली से खड़ी हो सकती हैं। इस बार तो उत्तर प्रदेश के साथ साथ मध्य प्रदेश से भी प्रियंका गांधी के लिए आवाज़ उठाई गई। उन्हें भोपाल से लोकसभा चुनाव लड़ने का आग्रह किया गया। अब प्रियंका गांधी चुनाव लड़ती हैं या नहीं, इस बारे में फिलहाल कुछ कहना कठिन है, लेकिन ये तो तय है कि उनके राजनीति में उतरने से चुनावी परिदृश्य में बदलाव जरूर नजर आएगा। बीते साल ही कांग्रेस नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री सलमान खुर्शीद ने प्रियंका गांधी को गेम चेंजर बताया था और कहा था कि 2019 के चुनाव में प्रियंका एक बड़ा रोल निभाएंगी। अब उन्हें पूर्वी यूपी का प्रभारी बनाना राहुल गांधी की बिल्कुल सही रणनीति है, क्योंकि यहां कांग्रेस की स्थिति कमजोर है। यूं तो फूलपुर पंडित जवाहरलाल नेहरू का निर्वाचन क्षेत्र था। एक समय था जब इलाहाबाद, प्रतापगढ़, वाराणसी, मिर्जापुर समेत कई जिलों में कांग्रेस का प्रभाव था, लेकिन धीरे-धीरे कांग्रेस का जनाधार यहां सिमटता गया। वाराणसी से नरेंद्र मोदी के चुनाव लड़ने और जीतने के बाद कांग्रेस के लिए लड़ाई पहले से कठिन हो गई। विधानसभा चुनावों में तो समाजवादी पार्टी के साथ आने के बावजूद कांग्रेस खास प्रदर्शन नहीं कर पाई, लेकिन आम चुनावों में कांग्रेस अच्छे अंकों से पास होना चाहती है। राहुल गांधी ने अब ऐलान भी कर दिया है कि कांग्रेस बैकफुट पर नहीं फ्रंट फुट पर खेलेगी।
भाजपा परिवारवाद का आरोप लगाने के अलावा ये समझाने में लगी है कि राहुल गांधी असफल साबित हुए हैं, इसीलिए प्रियंका गांधी को सामने लाया गया है। हालांकि जनता ने ये देखा है कि हाल ही में संपन्न पांच राज्यों में चुनाव में भाजपा असफल रही है, जबकि तीन में कांग्रेस को सफलता मिली है। इसीलिए राहुल गांधी पर असफल या पप्पू होने का ठप्पा जनता ने खुद ही नकार दिया है। उनके साथ उनकी बहन प्रियंका गांधी की जोड़ी एक और एक ग्यारह वाली साबित होगी, ऐसा जानकार मानते हैं। प्रियंका गांधी से उम्मीदें तो बहुत हैं, लेकिन वे अभी बंधी मुट्ठी की तरह हैं जो लाख की दिख रही है, लेकिन खुलने पर उसका मोल क्या रहेगा ये चुनाव के बाद ही पता चलेगा। दरअसल प्रियंका गांधी को राजनीति के मंच पर अपनी काबिलियत साबित करना बाकी है। आम चुनावों में कांग्रेस उत्तर प्रदेश में कैसा प्रदर्शन करती है, इसका दारोमदार प्रियंका गांधी पर है। उम्मीद है कि वे इस चुनौती का सफलतापूर्वक सामना करेंगी। खैर, शायर नवाज देवबंदी का एक शेर याद आता है कि अंजाम उसके हाथ है आगाज करके देख, अंजाम उसके हाथ है आगाज करके देख, भीगे हुए परों से ही परवाज करके देख। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे खबरों के नए आईने के साथ। तब तक देखते रहिए DB Live. नमस्कार। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें DB Live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए DB Live, क्योंकि यहां हैं खबरें लगातार।